में मीटिंग को मत छोड़िएगा। क्यों हम Bright Future को करेंगे और क्यों नेटवर्क मार्केटिंग को करना चाहिए, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। आज मीटिंग के करीब 230 लोग हैं और सभी लोग समझने की कोशिश करिएगा कि नेटवर्क मार्केटिंग को क्या रियल में करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, या करने का फायदा या नुकसान, क्या आप अपनी टाइम खराब तो नहीं कर रहे यहाँ पे, वो सारे चीज के ऊपर अगर बात करेंगे तो थोड़ा सा टाइम लेके बैठिएगा और कोई भी आदमी मीटिंग को बीच में मत छोड़ के जाइएगा, मीटिंग को पूरा अटेंड करिएगा। तो शुरू करते हैं। सभी लोग डायरी पेन अगर है आपके पास लेके बैठिएगा। अगर लगता है आपको ये आपके लिए काम की चीज है तो उसको नोट जरूर करिएगा। तो again good morning all of you. आज हम डिस्कस करेंगे क्या नेटवर्क मार्केटिंग को एज ए कैरियर या Bright Future को एज ए कैरियर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये सब कुछ सबसे पहले मैंने क्या कहा आपको कि अपनी दिमाग को थोड़ी देर के लिए खाली करके बैठिएगा और थोड़ा सा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ सुनना है। किसी भी चीज को सुनने समझने का कोई नुकसान नहीं है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम लोग बोला ठीक है मीटिंग है, अटेंड कर दिया और फिर हमने थोड़ा देर सुना और फिर छोड़ दिया, जिसका कोई फायदा नहीं होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि Bright Future करके या हम जो कुछ भी करते हैं, हम सभी लोग चाहते हैं कि जीवन में कुछ अलग करने के लिए, या हर आदमी चाहते हैं कि हम कुछ अलग करेंगे, कुछ बड़ा करेंगे। इसी सोच के साथ आदमी काम करना स्टार्ट करता है 20-21 साल के उम्र में, और काम करते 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 एक पर्टिकुलर एज तक जाके वो जो पाना चाहता है वो नहीं पाना पाता। ये रियलिटी ऑफ लाइफ है। एवरी पेरेंट, हर माँ बाप चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो है बेटर करेगा, हमसे बढ़िया करेगा, ये हर माँ बाप चाहते हैं। और इसी उम्मीद पे वो अपने बच्चों को पालते हैं, पढ़ाते हैं, परवरिश करते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग जो चाहते हैं वो नहीं कर पाते। उसकी कारण क्या होता है? उसकी कारण की अगर हम बात करें कि हम लोग बच्चों को पढ़ा लिखा के फिर क्या होता है उनके साथ ना, 15 साल की एडुकेशन हम देते हैं, 10 से 15 साल तक, उसके बाद उसको फिर प्रिपरेशन कराते हैं, फिर उस जाके कहीं ना कहीं एक जॉब मिलता है जिसमें 15, 20, 30, 50 हजार तक का मिल जाते हैं और 10 से 12 साल तक काम करते हैं, बट जो चाहते थे वो नहीं कर पाते। ये ऐसा क्यों है? अगर इसके ऊपर थोड़ा सा हम नजर डालें या उसको समझने की कोशिश करें तो देखिएगा यहाँ पे हम लोग बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो इस इनकम के साथ Bright Future को एज ए पार्ट टाइम कर रहे होंगे, या बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो जॉब को करके छोड़ के फिर कर रहे होंगे। अब ये देखिए रियलिटी, कितने लोग मानते हैं कि हाँ ये हमारे साथ होता है? थोड़ा मुझे टेक्स्ट करके बताएँगे यस या नो। कितने लोगों को लगता है ये रियलिटी है लाइफ का? क्या मैं सही कह रहा हूं या गलत? सभी लोग थोड़ा सा अगर आप इसमें इन्वॉल्व रहेंगे तो आपको समझने के लिए अच्छा होगा और आपको समझ में भी अच्छा आएगा। ये रियलिटी है, ये सबको पता है। ऐसा होता क्यों है? उसके पीछे का कारण है कि हर माँ बाप अपने बच्चों को बोलते हैं कि बेटा अच्छा से पढ़ोगे तो अच्छी सी नौकरी मिलेगा। अब इस नौकरी को या ये जो लाइन हम बच्चे को आज सिखा रहा है या हमें सिखाया गया था, हमें जो सिखाया गया था चलो ठीक है, बट हम अपने बच्चों को जो सिखा रहा है, और हम सभी को पता है कि आज देश के अंदर जॉब खत्म हो चुका है। प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो आठ घंटे की जॉब था वो आज दस घंटे बारह घंटे तक हो चुका है, और कैसे कैसे वो हैंड टू माउथ वाला कहानी हो चुका है। तो ऐसा होने के पीछे कारण, या थोड़ा सा अगर हम बात करें कि हिंदुस्तान के अंदर पैसा कमाने का तरीका क्या क्या होता है ना, एक होता है किसान जो खेती करके पैसा कमा रहा है, दूसरा नौकरी एम्प्लॉय जिसको बोलते हैं, तीसरा सेल्फ एम्प्लॉय जो कहीं ना कहीं छोटे मोटे दुकान या छोटे मोटे काम करके कमा रहा है, तीसरा होता है इन्वेस्टर, और चौथा होता है बिजनेस। ये होता है पैसा कमाने का जरिया हिंदुस्तान के अंदर। अब इन सभी में से हम सबको पता है कि पैसा कहाँ पे ज्यादा कमता है या पैसा कहाँ पे ज्यादा है। कितने लोगों को पता है कि इन पांच में से सबसे ज्यादा सोर्स ऑफ इनकम या सबसे ज्यादा इनकम कहाँ पे है? भौमिक पांडे बोलते हैं बिजनेस में, इन्वेस्टमेंट में, और बाकी लोग किस में पैसा ज्यादा है? बिजनेस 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 बिजनेस, ये सब कोई लिख रहा है। बट हमें पता भी सबको कि ये बिजनेस में ज्यादा पैसा है, लेकिन फिर हम बिजनेस करते क्यों नहीं है? हर आदमी चाहते हैं, हर आदमी की उम्मीद से कि ज्यादा से ज्यादा पैसा अर्न करे, अपनी लाइफ को अच्छा बनाए, अपनी कैरियर को अच्छा बनाए, अच्छे घर बनाए, बच्चों के लिए अच्छे एडुकेशन, ये सब कोई पता भी है, सब कुछ है, तो हर एक आदमी को बिजनेस करना चाहिए ना। लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग बिजनेस नहीं कर पाते। उसकी पीछे का वजह ये है क्योंकि एक बिजनेस करने के लिए आपको सबसे पहले एक मोटा इन्वेस्टमेंट चाहिए। जो भी बिजनेस करने जाओगे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या स्टेट गवर्नमेंट से आपको लीगल डॉक्यूमेंट तैयार करना है। आपको बिजनेस को रन करने के लिए अकाउंटेंट चाहिए है। उसके बाद आप इन्वेस्टमेंट करोगे, आपको अगर उस बिजनेस का नॉलेज नहीं है, हो चाहे ना हो, लेकिन एक जहां पे मोटा पैसा लगता है तो हमारे साथ साथ एक चीज आती है जो है रिस्क। उसके बाद उसमें टाइम लगाना है। उस बिजनेस को चना, चलाने के लिए आपको सीखना होगा या आप पास ट्रेनर रखना होगा।
मार्केटिंग टीम आपके पास चाहिए, साथ में ट्रेंड के साथ चलना होगा, तब जाके आप बिजनेस में सक्सेस हो सकते हैं। अब प्रॉब्लम यहाँ पे है कि हम बिजनेस फिर भी क्यों नहीं करते ना, सबसे जो मेन कारण मेरे हिसाब से है वो है इन्वेस्टमेंट। 20 30 40 लाख के नीचे आज के डेट में कोई अच्छा बिजनेस नहीं हो सकता है यार। वो पैसा हमारे लिए पूरी लाइफ का इन, मतलब इनकम होता है। वो पैसा जब हम लगाने जाते तो हमें लगता है कि नहीं चला तो हम तो कहीं का नहीं रहेंगे। ये सब कई वजह है जिसके वजह से हम बड़ा बिजनेस नहीं कर पा रहे या बिजनेसमैन नहीं बन पा रहा है या बिजनेस नहीं खोल पा रहा है। क्या ये सही है या गलत है? सही है ना। अब यहीं पे अगर हम बात करूं, जो मार्केट के अंदर बिजनेस है, जो ट्रेडिशनल बिजनेस है या बिजनेसमैन जो लोग लाखों करोड़ों रुपए लगा के कर रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा कि 75% अर्निंग करने के लिए मार्केट का रेशियो है कि कोई भी बिजनेस या मैन्युफैक्चर या कुछ भी होता है कि 25 पैसे का चीज मार्केट में जाके 100 में बिकता है। बीच का जो 75 रुपए है या 75% पैसा है उसमें कई चैनल होता है। यहाँ पे अगर आप देखिएगा कि ट्रेडिशनल मार्केट के अंदर पहले मैन्युफैक्चरिंग होगा, फिर डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेल जाके फिर कंज्यूमर के पास जाते हैं। कई चैनल होता है, हर चैनल में लाखों रुपए लगा के लोग बैठे हैं और हर चैनल के अंदर लोग कुछ ना कुछ परसेंटेज ले रहा है। कोई 5 करोड़, कोई 10 करोड़, कोई 50 लाख, कोई 20 लाख, कोई 30 लाख लगा के उसी 75% को अपना अपना परसेंटेज ले रहा होगा और सभी के सब लोग अपनी टाइम भी इन्वेस्ट कर रहा होगा। उस ये मिडिल मैन थे पर्सन कमाने का आपको कोई इन्वेस्टमेंट लगाने की जरूरत नहीं है, कोई अकाउंटेंट नहीं चाहिए, कोई मार्केटिंग टीम नहीं चाहिए। सिर्फ और सिर्फ आप प्रोडक्ट को यूज करिए, समझिए और अपने लोगों को, आपके कॉन्टेक्ट के लोगों को इस चीज को प्रमोट करिए। ये चीज आज समझ जाइए, कल समझ जाइए, ये समझना बहुत जरूरी है। आज के डेट में चाहे नौकरी बोलिए, चाहे छोटे मोटे जो काम है, जो सेल्फ एम्प्लॉयर वाली दुकान उकान खोलते हैं, ये दोनों की अपॉर्चुनिटी खत्म हो रहा है। नौकरी खत्म हो रहा है कि सरकारी नौकरी चला गया है, प्राइवेट के अंदर 15-20 हजार की नौकरी के लिए 10-12 घंटे दे, देना होगा। और दूसरी चीज दुकान और ये सब की बात अगर करेंगे, ऑनलाइन मार्केट और जो मॉल्स खुली है बड़े बड़े लोग ये जो रिटेल सेक्टर के अंदर आ रहा है अदानी अंबानी, तो हम जैसे छोटे लोग वहाँ सरवाइव करना मुश्किल है। ये आज समझ जाइए, आपके लिए अच्छा होगा, आपके बच्चों के लिए अच्छा होगा। नेटवर्क मार्केटिंग है जहाँ पे आपको 75% अर्निंग करने के लिए आपको कुछ लगाने की जरूरत नहीं है, कोई रिस्क नहीं है। ये कंपनी के मालिक पैसा लगा के बैठा है आपको प्रमोट करना और उसको बिल्ड करने के लिए, उसके लिए आपको किसी प्रकार की कोई रिस्क फैक्टर नहीं है। तो बताइए नेटवर्क मार्केटिंग या डायरेक्ट सेलिंग को करना चाहिए ये नहीं करना चाहिए? आपके दिमाग में चल रहा होगा पता नहीं होगा नहीं होगा, वो मैं आगे बताऊंगा कैसे होगा क्या होगा। क्या ये 75% कमाने के लिए without any investment, without any time bounding, without any education अगर आपको मौका मिल रहा है तो आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? कितने लोगों को लगता, लगता है हाँ डायरेक्ट सेलिंग को करना चाहिए? क्या इतने लोगों को लगता है, बाकी लोगों को नहीं लगता है? दिल से बात करिएगा, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपको लगता है उस 75% अर्निंग जो मार्केट के अंदर लोग लाखों करोड़ रुपए लगा के कमा के मोटा बन रहा है, जबकि 75% कमा के नहीं ले जा पा रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ कोई 10%, कोई 12%, कोई 15% ले रहा है, लेकिन आपको डायरेक्ट सेलिंग के अंदर वो 75% पैसा पूरे के पूरे कमाने का मौका आपके पास है। अगर ये से तो देखिए, आज बिजनेसमैन की बात करें हिंदुस्तान के, ये हिंदुस्तान के टॉप मोस्ट बिजनेसमैन हैं। हम लोग क्या है ना, एक काम पे डिपेंड रहता है। हम लोगों के साथ क्यों मिडिल क्लास चेंज नहीं हो पा रहा है, क्यों आगे बढ़ नहीं पा रहा है, उसके पीछे की वजह है कि हमारे पास सोर्स ऑफ इनकम एक रहता है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, लोगों को देख के सीखना चाहिए, क्योंकि बोलते हैं ना दुनिया में अगर आपको सक्सेस होना है तो सक्सेसफुल लोगों को देख के चलिए, सक्सेसफुल लोग जो करते हैं वो करिए, आप आगे बढ़ जाएंगे। या सक्सेसफुल लोग जो कहते हैं उसको सुन लीजिए। वॉरेन बफे जो दुनिया का दूसरे तीसरे नंबर का धनवान आदमी है, वो कहते हैं कि कभी भी एक इनकम पे डिपेंड रही नहीं रहना चाहिए। और ये चीज कोरोना काल के अंदर लोगों को दिखा, कई सारे लोगों की जॉब छूट गई, आज तक वो जॉब मिली नहीं है। कई सारे छोटे मोटे इंडस्ट्रीज है, छोटे मोटे बिजनेस थे, कारोबार थे, वो बंद हो चुका है, ये सबको पता है। लेकिन प्रॉब्लम ये हमारे साथ पता होने के बावजूद भी हम करते नहीं है दोस्त। ये नेटवर्क मार्केटिंग है, यहाँ पे आपको बताया जाता है, हर दिन बताया जाता है कि करो करो करो। आप नहीं करने की आपको इच्छा है या आपको लगता है नहीं कर पाओगे, दोस्त ये इंडस्ट्रीज है, यहाँ की लर्निंग और यहाँ की जो लीडरशिप है वो आपको हर दिन आपको पीछे पड़ के आपसे करवा लेता है। इसलिए कुछ भी करते हो कम से कम 2-3 काम साथ में करना चाहिए।
आप देखिए हिंदुस्तान के टॉप मोस्ट आदमी की अगर बात करें, गौतम अदानी या मुकेश अंबानी, ये काम नहीं करते, या टाटा, इनके पास कई काम है। टाटा नमक भी बेचता है, मसाला भी बेच रहा है, ट्रक भी बेचता है, कार भी बेचता है, आज के डेट में मॉल्स भी खोल रहा है। टाटा क्रोमा में जाइए, इलेक्ट्रॉनिक्स के सारे चीजें मिल जाता है, केमिकल का बिजनेस है, IT sector के अंदर है, रिलायंस है, कपड़े भी बेच रहा है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मॉल्स है, ई कॉमर्स है, पावर है, पेट्रोल पंप है, मेडिसिन है। हर वो आदमी हर सेक्टर को पकड़ के रख रहे हैं। मैं कह रहा हूं आप इतना मत करिए, कम से कम दो तीन काम तो कर, करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अगर जीवन में आपको बड़ा होना है, आज तक आपके परिवार में आपकी कई पीढ़ियों को अगर देखेंगे नहीं कर पाए, उसका वजह है कि वो एक काम पे डिपेंड रहा इसलिए नहीं हो पाया। और दोस्त मैं बोलता हूं आप दो तीन काम कर रहे हो, लेकिन साथ में नेटवर्क मार्केटिंग को जरूर रखिए। लेकिन इस काम को करने या ना होने का, ये काम आप करने के बाद अगर आपसे नहीं भी होता है, नुकसान आपको एक पैसे का नहीं होगा। और कामों में और बिजनेस में आपका कुछ भी होगा तो नुकसान होगा, लेकिन यहाँ नुकसान होने का कोई सौदा नहीं है। इसलिए हमें भी दो तीन काम साथ में लेके चलना चाहिए। अगर बात करें, हाँ, डायरेक्ट सेलिंग को साथ में रखना चाहिए क्या? <clears throat> हम कहते रखने चाहिए। डायरेक्ट सेलिंग का अगर ग्राफ देखिएगा, हर कंट्री के अंदर कहीं पे भी देखिएगा, इसके काम में कोई कमी नहीं है, इसके काम में हमेशा ग्रोथ चलते जा रहा है। इसका कारण है टेक्नोलॉजी बदल रहा है, बहुत कुछ बदल रहा है, बिजनेस की क्राइटेरिया बदल रहा है, जॉब की बदल रहा है, लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग में कुछ बदलने वाला नहीं है, क्योंकि नेटवर्क मार्केटिंग वो है कि ये हमेशा चलने वाला काम है। कारण, कारण यह है कि हम जाके वन टू वन मार्केटिंग करते हैं और इसका कोई तरीका बदलने वाला नहीं है। और हम अगर एफएमसीजी के साथ डील कर रहे हैं, हेल्थ के प्रोडक्ट के साथ डील कर रहे हैं, तो दोस्त इसकी अपॉर्चुनिटी कभी खत्म होने वाला नहीं है, क्योंकि एफएमसीजी प्रोडक्ट, साबुन, तेल, शैम्पू इंसान का भी यूज करना बंद नहीं करेंगे। और दूसरी चीज, हमारे पास जो सप्लीमेंट है, फूड सप्लीमेंट है, हेल्थ को लेकर के आदमी की शरीर के लिए आदमी हमेशा खर्च करेंगे। और ये दोनों चीज अगर हमारे पास है, और तीसरी चीज है, हम लोगों को इनकम प्लान इनकम दे रहा है, लोगों को पैसा कमाने का मौका अगर दे रहा है, ये भी कभी कम होने वाला नहीं है, क्योंकि इंसान जैसे जैसे आगे बढ़ रहा है, जैसे जैसे जिंदगी फास्ट हो रहा है, लाइफ फास्ट हो रहा है, उतने ही पैसे की रिक्वायरमेंट बढ़ते चले जा रहा है। तो कहीं ना कहीं हमें ये चीज चाहिए होगा। लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग करने से पहले एक बार नेटवर्क मार्केटिंग को समझना बहुत जरूरी है कि नेटवर्क मार्केटिंग बोलता किसको है। नेटवर्क मार्केटिंग बोलते कि ये कंपनी हो जिसके पास प्रोडक्ट या सर्विस हो, अगर आप थोड़ा पैसा लगा के उस पे एक बार परचेज करते हैं तो उस कंपनी के पास जितने भी प्रोडक्ट है उसकी आपको डीलरशिप या डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिल जाते हैं। आप एक टीम बना के जितने चाहे उतना सेल करके जितने चाहे उतना पैसा कमा सकते हैं।
बताइए, यहाँ पे ना एडुकेशन पूछा, ना आपको इन्वेस्टमेंट पूछ रहा है, कुछ भी नहीं पूछ रहा है। बोला जरा सा पैसा लगा के एक बार परचेज करिए और ऐसी परचेजिंग आप अपने जीवन में, मैं आपको बात करूं साबुन, तेल, शैम्पू, डिटर्जेंट, इनकी अगर बात करें ना, ये किसी की घर में बनता नहीं है, ना कोई बनाता होगा, लेकिन आप अपनी परिवार की दो तीन पीढ़ी को जोड़ लीजिए ना, इन प्रोडक्ट के ऊपर लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं आप। कहीं से पैसा कमाने का आपको मौका नहीं था। आप अगर Bright Future में आके, मैं बोलता हूं दिन का पांच रुपए भी बचा लेंगे ना, तो पीछे सौ डेढ़ सौ साल से जो आपके घर में यूज हो रहा है, तो पांच रुपए अगर बचा लेते तो आपको कई लाखों रुपए आप यहाँ से बचा सकते थे। यहाँ बचेगा इस बात पे कि सबको पता है कि हर दो हजार की शॉपिंग पे हमें चार सौ का सामान फ्री मिलता है, हर पांच महीने के बाद आपको छठा महीने का सामान फ्री मिलता है। इसलिए दोस्त यहाँ पे करना चाहिए। नेटवर्क मार्केटिंग को अगर समझने की कोशिश करोगे, इस दुनिया के अंदर हर आदमी नेटवर्क मार्केटिंग कर रहा है, हर आदमी नेटवर्क मार्केटिंग कर रहा है, हर आदमी मेंबर ही बना रहा है। जैसे मैं अगर बात करूं कि दूध अकेले जो बेचता है उसको हम छोटा काम या छोटा आदमी समझता है, उसी दूध को जब लोग टीम बना के, मेंबर बना के, चेन बना के बेचता है तो अमूल की ब्रांड लगा हुआ है। ये है नेटवर्क मार्केटिंग और ये मार्केटिंग। काम कोई भी छोटा बड़ा या Bright Future को किस नजरिया से देखते हो कोई मैटर नहीं करता है दोस्त। दुनिया में नजरिया सब कुछ है, आपकी नजरिया पे डिपेंड करेंगे। आप किसी भी चीज को अगर आप मूल्यांकन करने से पहले उसकी आपकी नजरिया डिपेंड करेगा कि आप किस नजर से देख रहे हो उस चीज को। दूध बेचने वाला छोटा काम आपको लगता होगा, आपके घर में जो दूध दे, देने के लिए आता होगा, लेकिन उसी दूध को काम को करके देखिए लोग अरबपति बना हुआ है। सब्जी बेचने वाले भी आपके नजर में वो सब्जी बेचने वाला होता होगा, या इस ठंडी में जाके देखोगा रात को आठ बजे नौ बजे वो सब्जी बेच रहा होगा, कई पीढ़ी से बेच रहा होगा, जिंदगी नहीं बदला है और वो सब्जी लेके बैठता है। ये एक आदमी है जिसका नाम है बिग बास्केट, जिसके पास सब्जी ना उगाता है ना रखता है ना कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ एक ऐप बना के किसी से लेके और आपके पास पहुंचा रहा है, लेकिन ये करोड़ों में कमा रहा है। बर्गर बनाने वाला आदमी ठेले में कई पीढ़ी से बर्गर बेच के जिंदगी नहीं बना रहा है, ये अकेले काम कर रहा है, तो इसको मार्केटिंग कहा जाता है। और उसी काम को जो टीम बना के बढ़िया शोरूम बना के बेचने लगा वो बन गए मैकडोनल्ड। इसी तरह का, का अकेले कोई का, जूते का काम करता है उसको मोची बोलता है यार। यही चीज को अगर जो कोई टीम बना के यार चेन बना के बेचता है उसी को बोलते हैं बड़ा आदमी, बाटा। अभी जो बड़े लोग नेटवर्क मार्केटिंग को ये जो अपनी दुकान या शोरूम खोल के कैसे वो अपनी टाइम को बढ़ा के कैसे वो बड़ा बनते जा रहे हैं, अगर थोड़ा सा देखेंगे कैलकुलेशन को, कहते हैं एक आदमी एक हफ्ते में चालीस घंटे काम करता है। अगर मोटा मोटा अगर एक हफ्ते एक साल को अगर पचास हफ्ते लगाएंगे तो एक आदमी एक साल में काम करता है 2000 घंटे। हम बड़े क्यों नहीं बन रहे? क्योंकि हम टाइम को मल्टीप्लाई नहीं कर पाते। और बड़े लोग, मैंने कहा ना कि टीम बना के, चेन बना के या मेंबर बनाना के कैसे किस तरीके से बड़ा बन रहा है। अब एक आदमी 20 साल की उम्र में काम करना स्टार्ट करते, 40 साल में खत्म करते है, तो एक आदमी अपनी पूरी जीवन में जो काम करेंगे वो अस्सी हजार घंटे। यही काम जो बड़े लोग बड़े बनने का ये है कि बिजनेसमैन लोग, उन्होंने 100 स्टोर खोला, 100 आदमी रखा, उनसे 8-8 घंटे काम कराया, तो उनके लिए एक दिन में काम हो जाता है अस्सी हजार घंटे। इस अस्सी हजार घंटे को जो बढ़ा सकता है वो आदमी बड़ा है। नेटवर्क मार्केटिंग, आप देखिए यहाँ पे क्या होगा, ये 100 आदमी रखने के लिए उनके पास सैलरी देने के लिए पैसा होगा, बिजनेस खोलने के लिए पैसा होगा, वहां पे जाके वो टाइम को बढ़ा लेकिन लेकिन बट नेटवर्क मार्केटिंग में हम नेटवर्कर कैसे अपनी टाइम को बढ़ा सकते हैं। आप अगर अपने नीचे साल दो साल काम करके, मैं एक दिन एक महीने की बात कर रहा हूं, मैं यहाँ पे दो, दो साल की बात करूं कि दो साल लग के किसी भी आप कंपनी के अंदर अगर 20 लीडर अपने नीचे जनरेट कर सकते हैं, उनको सिखा के, उनको परवरिश करके कि नेटवर्क मार्केटिंग को क्यों करना है, ये अगर सिखा देते आप और 8 घंटे वो अगर काम करते और 2 साल भी करेंगे तो एक साल उनका होता है 1,16,800 घंटे। जो काम आदमी जीवन भर में आप अस्सी हजार घंटे करोगे, वही आदमी जिनके पास पैसा ना हो, एडुकेशन ना हो, कोई सेटअप ना हो, बट वो नेटवर्क मार्केटिंग करने आए तो वो भी आदमी 2 घंटे में इतना हजार, 2 साल में करीब करीब सवा लाख घंटा काम कर सकते हैं। जो पूरी जीवन में अस्सी हजार घंटे कर रहा था वो सवा लाख घंटे कर पाएंगे। तो अगर 20 लीडर अपने नीचे तैयार कर ले, इसीलिए नेटवर्क मार्केटिंग को करना है। आप बात करें एज ए कैरियर क्यों करना है, जो मैं बात कर रहा था कि आफ्टर लॉकडाउन के अंदर जॉब कोलैप्स हो चुका है, ट्रेडिशनल बिजनेस डाउन होते जा रहा है, जिसके वजह से इन दो काम में हम लोग मिडिल क्लास डिपेंड रहते हैं, या तो कोई नौकरी कर लो या तो कोई छोटे मोटे दुकान कर लो, दोनों, दोनों की अपॉर्चुनिटी खत्म हो रही है, ये सबको पता है। नौकरी खत्म होते जा रहा है क्योंकि टेक्नोलॉजी डेवलप हो रहा है, छोटे बहुत सारे काम है जो बंद होते जा रहा है, बहुत सारे इंडस्ट्रीज बंद हो चुका है, और ट्रेडिशनल बिजनेस छोटे मोटे वो बड़े बड़े लोग आज रिटेल मार्केट के अंदर आ रहा है, अदानी, अंबानी, टाटा, जिसके वजह से उसका फ्यूचर आप आगे देखेंगे। आप देखिएगा आपकी नियरेस्ट में कोई शहर के मार्केट में देखिएगा कि आज से 5 साल पहले जहां पे कोई मॉल नहीं हुआ करता था, वहां पर आज 2 4 10 मॉल खुल चुका है। अब उन मॉलों में जो कस्टमर है ना, उन्हीं दुकानदारों का है जो पिछले 10-20 सालों से चला रहा था, लेकिन दुकान वही रह गया, सब कुछ कॉस्टिंग बढ़ गया, लेकिन उसकी इनकम कहीं ना कहीं कम होते चला जा रहा है। नेटवर्क मार्केटिंग करने आएंगे तो आपको यहाँ पे अनलिमिटेड मिस्टेक करने का मौका है। किसी दुकान, किसी बिजनेस या किसी जॉब के अंदर जाके आप गलतियां करोगे, या तो जॉब से आपको निकाल दिया जाएगा, या बिजनेस करेंगे तो वहां पे आपको नुकसान हो सकता है।
अनलिमिटेड आप अपनी यहाँ पे सोच सकते हो। आप अगर नौकरी के अंदर जितना कमाते हो आप उतने हिसाब से सोचते हैं, क्योंकि अगर पचास हजार सैलरी है तो आप अपनी सारे खर्चे, अपनी प्लानिंग पचास हजार के हिसाब से करते, लेकिन नेटवर्क मार्केटिंग में अनलिमिटेड इनकम करने का मौका है। ब्लैंक चेक है, आप जितने बड़े सोच सकते हो उतना यहाँ से कमा सकते हो। दूसरी बात है, आप अपने पसंद के लोगों के साथ और अपनी पसंद के जगहों में आप इस काम को कर सकते हो। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है लाइफ में कि आप किन लोगों के साथ रहते हो। आपके बॉस के साथ आपका बनता नहीं है, लेकिन आपको नौकरी करना है तो सुबह जाके उन्हीं आदमी के साथ बैठना होगा, गुड मॉर्निंग करना होगा। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बट नेटवर्क मार्केटिंग में ये चीजें नहीं है। आप यहाँ पे अनलिमिटेड पैसा तो बना ही सकते हो, लेकिन साथ में एक चीज पा सकते हो जो कहीं पे भी नहीं पा सकते, वो है रिस्पेक्ट एंड रिकॉग्निशन। जैसे हमारा प्लान को देखिएगा कि उस प्लान के अंदर अगर आप सिर्फ एज ए यूजर भी है तो दस हजार बीबी का मैचिंग जिस दिन आपका हो जाएगा, कोई टाइम लिमिट नहीं, आपको एक हॉटपॉट मिलता है। उस हॉटपॉट की कीमत क्या है मुझे नहीं पता है, बस उसी हॉटपॉट को लेने के लिए आपको कंपनी एक ऐसी प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करता है, सौ दो सौ लोग बैठे होंगे, बढ़िया सा स्टेज बना होगा, उस स्टेज के ऊपर आपको बुला के उस हॉटपॉट को जब दिया जाता है दोस्त, साथ में फूल माला, सौ दो सौ लोगों की तालियाँ जब बजता है ना, तो वो जो एक हॉटपॉट है ना, वो लाख रुपए का हो जाता है। इसलिए यहाँ पे ये जो रेस्पेक्ट एंड रिकॉग्निशन है ये बहुत मैटर करता है। और इस दुनिया में हर आदमी पैसा से ज्यादा इज्जत के भूखा है और वो इज्जत आपको यहाँ पे भर भर के मिलता है। नेटवर्क मार्केटिंग या Bright Future की अगर थोड़ा सा बात करें, जैसे ये फिक्की की बात करें, फिक्की एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो अकाउंटिंग करता है बिजनेस को लेके, नब्बे साल पुराना ऑर्गेनाइजेशन है। वो कह रहा है कि हिंदुस्तान में जितने स्टार्टअप इंडिया मोदी जी चला रखा है उसमें सबसे ज्यादा जो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं वो डायरेक्ट सेलिंग कर रहे हैं। केपीएमजी है कि वर्ल्ड का ये सबसे बड़ा अकाउंटिंग एक यूनिट है जो कि बोल रहा है कि हिंदुस्तान में 2025 तक जो है ना करीब करीब एक करोड़ लोग होगा जो अपने घर नेटवर्क मार्केटिंग से चला रहा है। ये वो सेक्टर है जहाँ पे हर चीज का ये लोग डाटा निकाल के देता है, तो ये कोई गलत चीज नहीं बोलेंगे। अगर ये सब कह रहा है ना तो कहीं ना कहीं हमें दोस्त नेटवर्क मार्केटिंग में एक ऑप्शन लेके चलना चाहिए, या जो लोग इसको एज ए कैरियर करना चाहते हो बिल्कुल बिंदास होके करिए। इतने सारे चीज है इसके अंदर, हम सिर्फ एक ही चीज समझते, जोड़ने का काम है, मेंबर बनाना, चेन सिस्टम, लोग जुड़ना नहीं चाहते दोस्त, ये वो नहीं है। ये एक बहुत बड़ा आपका साम्राज्य तैयार करने का बिजनेस है, एक टीम क्रिएट करने का बिजनेस है। इसके वजह से ये बड़े-बड़े लोग कह रहे हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग, अब्दुल कलाम जी बोल रहा है ये बहुत बढ़िया काम है, इसको करना चाहिए।
प्रधानमंत्री जी बोल रहा है कि नौकरी के चक्कर में ना रहा हूँ, एक प्रतिशत वैकेंसी है, नेटवर्क मार्केटिंग है। अब ये सब लोग हैं जो लीडिंग लोग हैं, जो दुनिया को चलाने वाले, देश को चलाने वाले लोग हैं, इसलिए बोल रहा है क्योंकि हर कोई सेक्टर बता रहा है और इसकी अपॉर्चुनिटी को देखते हुए बता रहा है। आप बात करेंगे Bright Future, Bright Future आपको दो तीन चीज देता है। Health and wealth of for every people, हर आदमी की हेल्थ और वेल्थ के क्रिएट करने पे काम कर रहा है। Rich Bright Future product to every people with affordable price. Bright Future की जो मिशन है कि हिंदुस्तान के अंदर इवन बांग्लादेश तक हर घर में Bright Future की प्रोडक्ट को अच्छे रेट पे पहुंचाना चाहते हैं और हर स्किल पर्सन को एक अच्छी इनकम में पहुंचाना चाहते हैं। ये Bright Future के मिशन है। और हेल्थ और वेल्थ की अगर बात करें, स्वस्थ और साथ में इनकम, ये हर किसी की जरूरत की है। अब थोड़ा सा बात करें कि क्यों मैं Bright Future को करूं, क्या ये रियल में करना चाहिए? दोस्त, पैसा कमाने का तरीका हिंदुस्तान में तो बहुत तैयार हो सकता है, आप कमा भी रहा होगा। Bright Future देखिए हेल्थ के ऊपर वो काम कर रहा है। आज बोलते हैं कि चाइना के लिविंग एज अस्सी साल है, अमेरिका की पचहत्तर है, हिंदुस्तान के साठ से पैंसठ है। क्यों ऐसा है ना? हिंदुस्तान के अंदर आज बीमारी बढ़ते जा रहा है, कैंसर का पेशेंट बढ़ते जा रहा है, हिंदुस्तान को डायबिटीज का राजधानी बोलते हैं। ये सब होने के पीछे वजह क्यों है? आप सुने होंगे इसी हिंदुस्तान में आज से बीस तीस चालीस साल पहले सौ सवा सौ साल लोग जीते थे, कोई दवा कोई डॉक्टर नथिंग, कुछ भी नहीं था। लेकिन ये होने के पीछे वजह क्या है ना, वो वजह ये है, पहले के लोग जो है ना कि life few decades back and today, आज की लाइफ ये नीचे वाला और पीछे का लाइफ। पहले के जमाने में लोग फिजिकल वर्क करते थे, खेती करते थे, आज के डेट में खेती भी मशीन से होने लगा है। इंसान को कहीं पे जाना है तो पैदल जाते थे, लेकिन आज के डेट में बच्चे गेम्स नहीं खेलते, वो घर पे रहते हैं, जिसके वजह से ये लाइफ ऐसा सबको पता है, लाइफस्टाइल चेंज हो रहा है, जिसके वजह से ये कारण है। दूसरा खान पान, पहले जो हम खाना खाते थे और आज कौन सा खाना खा रहे हैं ये सबको पता है। अब ये खाना लोगों ने छोड़ चुका है, लोगों की लाइफ फास्ट हो चुकी है, लोगों को फास्ट फूड खाना है, गया और तुरंत मिला और तुरंत खाए। ये लाइफ तो हो चुका है, इसको हम एडॉप्ट तो कर चुके हैं, लेकिन हमारे हेल्थ को जो, अगर आप बोलोगे चलो हाँ नहीं हम तो घर का खाने खाते बाहर का नहीं खाते, लेकिन दोस्त घर का खाने के पीछे जो सब्जी और जो राशन बन के आ रहा है, जहर खेतों में नहीं पेट में डाला जा रहा है। कभी सोच के देखिएगा, जो किसान खेती करते हैं वो दबा के डालते, क्यों? क्योंकि फसल बढ़िया होना चाहिए। हाइब्रिड चीजें का इस्तेमाल हो रहा है, रासायनिक जो खाद डाले जा रहा है वो कहीं ना कहीं सब्जी में अनाज के साथ हमारे पेट में आ रहा है। क्या इनकी बचाव आपके पास है?
इनके बचाव आपके पास नहीं है, हवा खराब हो चुका है, पानी खराब हो चुका है, आपके हाथ में कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ अपने सेहत को एक्सरसाइज करके और साथ में ये कुछ फूड सप्लीमेंट है Bright Future के पास जो यूज करके आप अपने हेल्थ को बढ़िया रख सकते हैं। लेकिन हम मिडिल क्लास की मेंटालिटी है, बोला नहीं कोई बात नहीं, हम तो अभी फिट है, जब होगा तब देखेंगे। दोस्त इस मेंटालिटी को चेंज करिए और लोगों को करवाइए। बहुत बड़ा एक मिशन पे आप काम कर रहे हो, आप एक वो काम कर रहे हो, आप कहोगे लोग लेना नहीं चाहते, दोस्त कोई बात नहीं, आप हमेशा देखते हो अच्छे काम ना जाके करना पड़ता है। दूध वाले को देखिएगा घर आते हैं और दारू के दुकान लोग चल के जाते हैं, सही है कि नहीं है? इसलिए हमें इन सप्लीमेंट को, बहुत सारे लोग और हमारी इसी मीटिंग के अंदर बहुत सारे लोग होंगे, सबको पता होगा कि आपके सप्लीमेंट से कितने सारे लोग अच्छे हुए हैं, उनके हेल्थ बढ़िया हुआ है, बीमारी सही हुई है, बहुतों को पता है। आप बताओ मुझे, लोग दारू बेच के, लोग सिगरेट बेच के, तमाकू बेच के, गुटखा बेच के पैसा कमा रहा है, कमा तो रहे हैं ना, लेकिन आप क्या करके कमाने की बात कर रहे हो वो देखो कि Bright Future क्या कर रहा है, लोगों की हेल्थ को बढ़िया करके पैसा कमाने का मौका आ रहा है। और ये हेल्थ बड़ा इसलिए वो, ये कोई दवा नहीं है, ये काजू और बादाम और बढ़िया बढ़िया चीज टैबलेट के फॉर्म में है। तो कहीं ना कहीं आप एक अच्छे काम के साथ लोगों की हेल्थ को अच्छा करने के लिए, जिससे समाज, देश सब कुछ बढ़िया हो सकता है, उस मिशन पे आप काम कर रहे हो। आपके पास कुछ 35-40 ऐसे सप्लीमेंट है जो अमृत हो सकता है लोगों को। अगर स्टेम सेल पाउडर को क्यों यूज करना है, इसकी फायदा और नुकसान अगर आप लोगों को बता सकते हैं तो ये समाज के लिए बहुत अच्छा होगा। तो कहीं ना कहीं आप अच्छा काम कर रहे हो कि आपको प्राउड फील होना चाहिए अपने आप में कि मैं Bright Future करता हूं, मैं लोगों को हेल्थ को लेकर अवेयरनेस दे रहा हूं, मैं लोगों के लिए बढ़िया कर रहा हूं। ये आपके, आपके अपने आप में एक प्राउड फील होना चाहिए। आज के बाद अगर आपको कोई बोलते हैं कि Bright Future जोड़ने वाला मेंबर चेंज सिस्टम बोला, वो नहीं है भाई, लोगों की जिंदगी बनाते हैं। बोल सकते हो कि नहीं बोल सकते हो? ये सर नो कि क्या करते बोलना, लोगों को जिंदगी जीना सिखाते, लोगों को जिंदगी बन, बनाना सिखाते। ये बात आप बोलना लोगों से। बात करेंगे आज के डेट में मोबाइल की रेडिएशन, टेक्नोलॉजी जितना फास्ट होते जा रहा है तो रेडिएशन कहीं ना कहीं जितने वायरलेस चीजें आपके घर के अंदर है वो सब आपको रेडिएशन प्रोब देता है। चाहे आपके पास माइक्रोवेव है, चाहे आपके पास एलईडी है, रिमोट वाली जितने भी चीजें हैं, एलईडी टीवी है, ये सब आपको रेडिएशन देता है। और मोबाइल तो देता ही देता है। और मोबाइल के अधिक उपयोग से ब्रेन ट्यूमर की आशंका है। ये इतना बड़ा आज के डेट का प्रॉब्लम है जिसको आज समाज के पास कुछ नहीं बचने के लिए, लेकिन आपके पास एक ऐसी प्रोडक्ट है जिसको आप रिकमेंड करते हैं तो आदमी सिर्फ रेडिएशन के साथ साथ तीस बत्तीस प्रकार की बीमारी से बचाता है। जोड़ों का दर्द, स्नायु का दर्द, स्पॉन्डालाइटिस, बैक पेन, घुटने का दर्द, कमर का दर्द, एड़ी का दर्द, diabetes, high blood pressure, asthma, दिल की सभी प्रकार की बीमारी, पेशाब के तकलीफ, सभी प्रकार की सेक्स की तकलीफ, तकलीफ, स्ट्रोक, पैरालिसिस, नींद की कमी, ब्रेस्ट कैंसर, कोमा, हर्निया, ऐसे कितने सारे बीमारी में ये काम करता है। आप बताइए। आप बहुत सारे लोगों को पहनते तो है लेकिन लोगों को बतानी है। दोस्त एक बार के लिए सोच के देखिएगा कि क्यों करूं, क्यों प्रमोट करूं। आप मान लीजिए आपके 20 खास लोग हैं आपके शहर में, आपके जान पहचान में, रिश्तेदार में, खुदा ना खास्ते किसी को भी इनमें से कोई भी एक बीमारी, कैंसर होने हो गए इस रेडिएशन की वजह से, और आपको पता चला, आप अगर उसको प्रमोट नहीं किया या बताया नहीं तो आपको अफसोस होगा कि मेरे पास एक ऐसी चीज था जिसको पहनाने से वो कैंसर से बच सकता था। इसलिए बिल्कुल सोचिएगा मत, शर्म मत करिएगा, एजिटेशन मत रखिएगा, किसी को बताने में बिंदास बताइए। आपने बता दिया और उसके बावजूद भी उसको होता है ना, तो आपको बिल्कुल उस दिन अफसोस नहीं होगा कि मैंने बताया नहीं था। आपने उस दिन लगेगा कि मैंने बताया उसने नहीं लिया तो कोई बात नहीं। इसलिए जरूर हर आदमी को अप्रोच जरूर करिएगा। अभी अभी आपने न्यूज में सुना होगा कि जोधपुर में सिलेंडर ब्लास्ट, इस एक शादी के अंदर ऐसा हुआ कि जिसमें करीब 40-45 लोगों की मौत हो चुकी है। आप बताइए कि ये जो सिलेंडर है ना, ये एक बम है। या मैं आपको बताऊं, आपको अगर आपसे घर में से फोन आए कि आपके घर में बम है, क्या करोगे आप लोग? क्या करेंगे सभी लोग? अगर आपके फोन आता है कि आपके घर में बम रखा हुआ है, आप बहुत परेशानी में आ जाएंगे और दौड़ के अपने घर जाएंगे, पुलिस बुलाएंगे या बम डिटेक्टर वाले को बुलाएंगे कि नहीं बुलाएंगे? कितने लोग बुलाएंगे? सभी लोग बुलाएंगे ना। तो जो सिलेंडर आपके घर में रखा हुआ है ना, वो एक बम है, वो एक बम है जिसकी की घर में आईजीटी नहीं है दोस्त, उसको लगा लीजिएगा। और जितने आपके दोस्त रिश्तेदार है ना, उनको भी बताइए कि हमारे पास एक ऐसी डिवाइस है जिससे गैस के हादसा से लोग बच सकता है। ये एक बहुत बड़ा काम है। आप बताइए कि उस शादी के अंदर कितने लोग गए होंगे और वो अपनी दूल्हे और दुल्हन को आशीर्वाद देने गए होंगे, लेकिन वो खुद ही वहां से चले गए उस दिन। बताइए किसी को पता था? तो हादसा कभी बोल के नहीं आता है दोस्त। इसलिए कोशिश करेगा, आपकी चाहते जितने हैं वो मना करेंगे। मैंने क्या कहा कि दूध घर तक जाके बेचना पड़ता है और दारू आदमी जाके खरीदता है। आप उनको समझाइए, बताइए, उनके घर में लगाइए, कहीं ना कहीं उनके लिए एक अच्छा काम कर सकते हो। कुछ नहीं तो आदमी पैसा बचाना चाहता है ना, ये डिवाइस है आपके घर की खर्च को भी बचा देगा। आज गैस की कीमत है ग्यारह सौ रुपए सिलेंडर है, वहां से आप बचा सकते हो। इसलिए जितने भी लोग हैं, देखो आपके रिश्तेदारों में खुदा ना करते किसी को हादसा हो जाएगा ना, उस दिन अपने आप को आप माफ नहीं कर पाओगे। आपके कॉन्टेक्ट के लोगों के किसी को अगर हो गया, ये बोल के नहीं आता है, हो कुछ नहीं रहा, लेकिन होने के बाद कोई बचता भी नहीं है। इसलिए हर वो, हर एक वो आपके चाहता के पास, हर एक आपके कॉन्टेक्ट के लोगों के पास इसको जरूर लगवाइए, जरूर समझाइए। आप बताइए कि आप लोगों को ब्रासलेट रिकमेंड करके, लोगों को आईजीटी घर पे लगा के, लोगों की हेल्थ बढ़िया करके, किसानों को आप अच्छे खाद दे करके आप लोगों के भला करने जा रहे हैं या क्या करने जा रहे हैं? क्यों आपके दिमाग में ऐसा लगता है नेटवर्क मार्केटिंग जोड़ने का काम है, लोग करना नहीं चाहते? दोस्त, लोगों को हम समझा नहीं पा रहा है। लोगों को समझाइए गिविंग एटीट्यूड के साथ। अगर आपकी नजरिया चेंज करके आप जाएंगे, देने वाले भावना के साथ जाएंगे, हर आदमी आपसे लेंगे, हर आदमी आपसे लेगा। ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता है, लेकिन वो देने वाले भावना या इसको सही तरीके से लोगों को अप्रोच करना या लोगों के पास पहुंचने के लिए अगर आपके पास तरीका सही हो, सिस्टम को फॉलो करे, वो तरीका क्या है, वो तरीका मैं आपको बताऊंगा। बहुत मोटी मोटा काम है और आपको थोड़ा थोड़ा टाइम लगा के भी आप इसको बिल्ड कर सकते हो। इसको करने के लिए देखिए ये आठ स्टेप है। तो पहला स्टेप क्या करना है, हर आदमी को आप ये प्रोडक्ट दे सकते हो, हर आदमी को जोड़ सकते हो, हर आदमी को लीडर बना सकते हो। सिर्फ और सिर्फ ये आठ काम आपको करना है तरीके से। क्या काम करना है, सबसे पहले ये आठ स्टेप, पहले स्टेप का नाम क्या है, dream, use the product, share the product, list invitation, show the plan, F I M, follow up, training, seminar, event. तो सबसे पहला जो चैप्टर है उसका नाम है ड्रीम। ड्रीम का मतलब है कि why you join Bright Future, why you doing Bright Future. आप Bright Future को ज्वाइन क्यों करा, तो हर कोई आदमी बोलेंगे हम पैसा कमाने के लिए यहाँ पे ज्वाइन हो रहा है। अब इसको करना क्यों है, क्योंकि यहाँ पे बहुत पैसा और कमा के एक्स्ट्रा अर्न करके हम अपनी ड्रीम, अपनी डिजायर, अपनी विश को पूरा करना चाहते हैं। तो दोस्तों वो जो चीज आप करना चाहते हो, जितना बड़ा वजह होगा उतना आप चैलेंज का सामना करेंगे, जितना बड़ा वजह होगा जुड़ने का उतने दिन आप इस काम को करेंगे। तो अपनी वजह ढूंढिए इस काम को करने का। ये वो काम है जहां से आप अनलिमिटेड अर्न कर सकते हो। अगर अनलिमिटेड अर्न कर सकते हो, अनलिमिटेड कमा के आप करना क्या चाहते हो उसकी वहां पे एक डायरी में दर्ज करिए, लिख लीजिए। छोटे से छोटे स्टार्ट करना, बड़े से बड़े लिखना, लिखना है। ड्रीम का मतलब समझ रहे हो, पहला चैप्टर का नाम क्या है, ड्रीम, वो आपको लिखना पड़ेगा। दूसरा यूज प्रोडक्ट। आप अगर इन प्रोडक्ट को रिकमेंड करना चाहते हो, आप ब्रासलेट रिकमेंड करना चाहोगे तो आपके हाथ में ब्रासलेट होना चाहिए। आप आईजीटी रिकमेंड करना चाहते हो तो वो आपके घर में होना चाहिए। आप और भी प्रोडक्ट को, फूड सप्लीमेंट को रिकमेंड करना चाहते हो तो आपको यूज करना चाहिए, क्योंकि यूज करके जब करोगे तो आपकी कॉन्फिडेंस रिकमेंड करने के एक अलग होगा। इन प्रोडक्ट को यूज करने का पहली बात तो हर वाले सस्ता है, क्वालिटी अच्छा है और आपकी कॉन्फिडेंस को बिल्ड करेगा, इसलिए हंड्रेड परसेंट यूजर जरूर बनाइए।
Share the product, product share करेंगे तो आपके पास प्रोडक्ट स्टोरी होना चाहिए कि आपने इन प्रोडक्ट को यूज करके आपको क्या अच्छा लगा, क्या या किसी को दिया उससे कोई अच्छा हुआ, वो एक स्टोरी अगर आपके पास है तो उसको अगर आप लोगों के पास डिस्कस करते हो तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। Grow your network, increase your product user, आप जितने शेयर करेंगे उतने ज्यादा होगा। उसके बाद अगला चैप्टर का नाम है लिस्ट बनाना है। पहला आपको ड्रीम बनाना है। ड्रीम का मतलब है आप Bright Future को ज्वाइन क्यों कर रहे हो या करना क्यों है, उसकी वजह। जितना बड़ा वजह होगा समझ लीजिए उतने दिन आप करेंगे, उतना ही आप मुश्किल का सामना करेंगे। दूसरी चीज क्या था, प्रोडक्ट को यूज करिए। सीधी सी बात है, हम जिस कंपनी की प्रोडक्ट को लोगों को सेल करना चाह रहे हैं तो अपने घर में भी यूज होना चाहिए। उसके बाद उसको शेयर करिए। उसके बाद आपके कॉन्टेक्ट में जितने लोग हैं उसके एक लिस्ट बनाइए। Raw material of your business, आपकी बिजनेस की जो रॉ मटेरियल है वो है लिस्ट। लिस्ट का मतलब आपके जान पहचान की लोगों की एक लिस्ट बनाइए और उस लिस्ट बनाने के बाद आपको क्या करना, इनविटेशन करना। वैसे ही जाके किसी को बिजनेस को मत दिखाइए, उसके एक माइंडसेट करके उसको बोल के जाइए कि एक मैं बिजनेस के बारे में डिस्कस करना चाह रहा हूँ, एक, एक ऑर्गेनाइजेशन, एक काम, एक पार्ट टाइम, एक कुछ भी बोल के जाइए। Mindset your prospect to get appointment, मतलब उस आदमी को बिजनेस प्लान दिखाने के लिए जो समय लेना है उसको बोलते हैं invitation. Network marketing, company, plan, product, ये मत बोल के मत जाइएगा, आप बोल के जाइएगा बिजनेस अपॉर्चुनिटी, काम, ये सब बोल के जाना है आपको। नेक्स्ट, शो द प्लान. जितने भी लोग इस मीटिंग के अंदर है और जितने भी लोग Bright Future में ज्वाइन है, सभी लोग बिजनेस प्लान देखने के बाद ही हुआ है। Show the plan, show the plan is the open the door of your business. आपकी बिजनेस की दरवाजा जो खुलता है ना, वो प्लान दिखाने से लेके, तो प्लान दिखाने के लिए हमारे Bright Future कंपनी के पास एक बुकलेट है जिसके अंदर एक पेज है, हिंदी में लिखा है, उसको पढ़ के बताने को ही बोलता है शो द प्लान. कि इस कंपनी का मालिक है मिस्टर राधेश्याम शर्मा, ये कंपनी इंडिया और बांग्लादेश में चल रहा है, इसमें इतनी कैटेगरी का प्रोडक्ट है, इसी को ये शो द प्लान. तो हर आदमी जो ज्वाइन हो हुए हैं आज तक, आप भी ज्वाइन हो तो शो द प्लान देखने के बाद, प्लान देखने के बाद और जितने ज्वाइन होने वाला है वो भी प्लान देखने के बाद आपकी बिजनेस की दरवाजा या पहला जो सीढ़ी है ओपन होता है, ये शो द प्लान. ये शो द प्लान हर आदमी कोशिश करिए पर डे एक आदमी नया प्लान जरूर दिखाए। हम हर दिन अगर एक नए आदमी को आप मिल सकते हो और दो महीने तक लगातार मिलोगे तो आपकी टीम हंड्रेड परसेंट बन के तैयार हो जाएंगे। नेक्स्ट होता है F I am follow up. एक आदमी को हम प्लान या बिजनेस के बारे में जो दिखाते हैं उस आदमी को दोबारा मिलने को सेकेंड मीटिंग को बोलते हैं एफ I am या फॉलो अप। और ये है most important part of MLM. Second meeting, selling and team building start from here. आपके बिजनेस डेवलप जो होगा ना वो इस मीटिंग के बाद से होता है, इसलिए सेकेंड मीटिंग मस्ट करवाइएगा अपनी टीम से। जिसको भी प्लान, जिसको भी बिजनेस के बारे में आप डिस्कस करते हैं, दोबारा आपके अपलाइन, आपसे जिसके पास नॉलेज ज्यादा उस इंसान के साथ उसको दोबारा मिलना है, उसी को बोला जाता है एफ I am.
या फॉलो अप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे आपका क्या होता है, काम की ग्रोथ चालू होता है। नेक्स्ट पॉइंट होता है ट्रेनिंग, सेमिनार और इवेंट। कभी भी नियरेस्ट में कहीं पे भी होता है, सौ डेढ़ सौ किलोमीटर रेंज के अंदर आपके पास खबर है तो जरूर पहुंचिएगा। उसका फायदा ये है कि आपके माइंडसेट होता है टीम का, नेटवर्क मार्केटिंग को क्यों करना है, Bright Future को क्यों करना है। नेटवर्क मार्केटिंग को लेकर उसकी क्लियर विजन क्लियर होता है, टीम के एडुकेशन बढ़ता है और वही चीज डुप्लीकेट होने जाता है। कभी भी आइदर ऑफलाइन या ऑनलाइन कभी भी मीटिंग सेमिनार इवेंट होता है तो उसको अटेंड करिएगा। देखिए इवेंट सेमिनार कभी भी होता है जहां लोग होते हैं, जहां पे माहौल होते हैं, एनवायरनमेंट होता है, आप खुद भी जाएंगे ना तो आपके अंदर बहुत सारी चीजें, डाउट्स, आपके अंदर एनर्जी, आपके अंदर मोटिवेशन, ये सब कुछ आता है। इसीलिए कोशिश करिएगा कभी भी आपके नियरेस्ट में कहीं पे भी मीटिंग, सेमिनार या कुछ भी हो रहा है उसको अटेंड करिए। जब जब आप अटेंड करेंगे ना तब तक आपके अंदर एनर्जी, आपके अंदर से इंस्पिरेशन बढ़ता है। ट्रेनिंग, सेमिनार, मीटिंग अटेंड करना मास्ट है। अब ये सब कुछ करने के बाद लोगों को लगता है क्या मैं कर सकता हूं। 275 लोग हैं, 260 करीब 70 लोग हैं, कितने लोगों को लगता है हम 100% इस काम को कर लेंगे? कितने लोगों को लगता है कि हम तो 100% कर लेंगे, कोई डाउट नहीं है इसमें? सभी को लगता है क्या? Very good. जिन लोगों को नहीं लग रहा होगा ना, आपको अगर 5% 10% भी लग रहा होगा ना कि मैं कर सकता हूं, दोस्त आप भी टिके रहना। ये बिजनेस है कि आपको यहाँ के लीडर सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन आपके अंदर 90% जो नहीं है वो आपके अंदर डाल देता है करने के लिए। कोई भी काम करना या कुछ बड़ा करने के अगर आपके पास सोच है तो कभी इतिहास को पढ़ो, कभी लोगों को पढ़ो जो लोग सक्सेस हुए हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा है, कौन कह रहा है, बिल गेट्स बोलता है, जो दुनिया का दूसरे तीसरे नंबर का पैसे वाला आदमी, कि मैं ग्रेजुएशन फेल था, बचपन में जूता सिलता था। लोग कह रहा है अब्राहम लिंकन जो अमेरिका के राष्ट्रपति रहा, होटल में सर्व करता था ओबराय। आज ओबराय एक वर्ल्ड का एक वर्ल्ड क्लास बोलते हैं ना ब्रांड है होटल का। बस कॉन्ट्रैक्टर था Rajinikanth, superstar of South Indian cinema. मैं पेट्रोल पंप पर काम करता था धीरूभाई अंबानी। आज रिलायंस इंडस्ट्रीज की जो वर्थ है, जो पैसा है उनके पास, उनकी कई पीढ़ी करीब 300 साल बोला बैठ के खा सकता है। मैं 10वीं क्लास फेल हो गया था, सचिन तेंदुलकर बोल रहा है। मैं बेंच पर सोया करता था, दोस्तों से रोजाना 20 रुपया उधार लेकर फिल्म सिटी पहुंचता था। शाहरुख खान, वर्ल्ड में जितने भी सेलिब्रिटी है, जितने भी एक्टर है, उसके वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ, इंडिया के नहीं, 5 लोगों के नंबर में ये आता है शाहरुख खान। ये सब लोग हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग को खोल के देखिएगा, ये जितने भी लोग हैं ना, मेरे हिसाब से आप जितने भी मीटिंग के अंदर बैठे हो सब इन लोगों से बेहतर हो। हम लोग इनमें से कोई जूता नहीं सिलते हैं, ना कोई पेट्रोल पंप पे काम करते थे। हम कहीं ना कहीं इनसे मैक्सिमम लोग देखेंगे तो टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन है। हमें हमारे घर को चलाने के लिए हमारे पास सब कुछ है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? इसलिए अपने आप को बिल्कुल कमजोर मत समझिएगा, आप सब कुछ कर सकते हैं, आप बहुत बड़ा कर सकते हैं। आप सिर्फ इस विश्वास के साथ लगे रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। आदमी को कोई भी चीज करना या कहीं पे पहुंचना, वो अगर अपने अंदर विश्वास रख के चल सकता है ना, वो विश्वास आदमी को लेके जा सकता है। इसलिए कभी भी कुछ भी आपको नेगेटिव लोग मिलते हैं, रिजेक्शन मिलता है, अपने आप को डीमोटिवेट नहीं करिएगा। अगर ये सब बन सकता है तो आप भी बन सकते हैं। ये सोच अगर आपके अंदर है, इस सोच के साथ अगर आप चलते रहेंगे तो आपको दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि आपको रोक दे। इसलिए कभी भी मीटिंग, सेमिनार, ट्रेनिंग होती है, वहां पे कुछ ना कुछ सीखिए, सीखते रहिए और लोगों को सिखाता रहिए। ये काम है सीखने और सिखाने का। ऊपर वाले से पूछिए कैसे और नीचे वाले को बोलिए ऐसे, और बीच में कमाइए पैसे। इसलिए अपने आप को कमजोर मत समझिएगा, आप सब कुछ कर सकते हो। और आप कोई इन लोगों ने वो काम किया है जो इनसे पहले कोई कर नहीं पाया है। आप वो काम करने जा रहे हो जो लोग करके बैठे और जो एक्सपर्ट है वो आपको हाथ पकड़ के कराने वाला है। इसलिए टेंशन मत लीजिएगा, बिल्कुल बिंदास होकर एक दो तीन साल का टारगेट के साथ लगे रहिए और करते रहिए, आप भी बन सकते हैं। सीखने के लिए तीन दिन है हमारे पास, ध्यान रखिएगा। आपको बुलाने की जरूरत ना हो, आप आज मीटिंग में आए हो, अगले दिन कोशिश करिएगा, अगर अगले दो दिन में आपके साथ दो लोग ज्वाइन होता है, वो दो लोगों को मीटिंग अटेंड करेगा। सोमवार को सुबह आठ बजे हमारी प्रोडक्ट की नॉलेज चलता है, बृहस्पतिवार को आठ बजे हमारी प्रोडक्ट के ऊपर चलता है, और सैटरडे तीन दिन, तीन दिन आपको सीखने के दिन है, सोमवार, बृहस्पतिवार और शनिवार सुबह आठ बजे। इस समय अपने कोई भी आदमी, जितने भी लोग मीटिंग में हो, कभी मिस मत करिएगा, कोशिश करिएगा कि इस मीटिंग को अटेंड जरूर करे। सीखते रहेंगे, बोलता है ना कि सीखना बंद तो जीतना बंद, सीखने से ही सब कुछ है, क्योंकि कोई भी आदमी इस दुनिया में जब आए थे उसके पास कुछ भी नहीं था, कोई लर्निंग नहीं था। वो दुनिया में वही आदमी कोई साइंटिस्ट बनता है, कोई कुछ भी, जो कुछ भी बना है सीखने से ही बना है। तो सीखना जो होता है ना, वो पैसा कमाने का या कुछ भी करने का पहला स्टेप है। Without learning nothing is to be possible, बिना सीखे कुछ भी नहीं हो सकता है। तो ये तीन दिन है जो हमें सुबह आठ बजे आना है। Thank you so much, good day, love you all.